दोस्तो ओम नमस्ट सिवाय आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं पांच अगस्त से ग्यारा अगस्त दोहजार चौबीस के धनु रासिफल के बारे में अगस्त के इस सप्ताहा में लक्ष्मी नारायन राजियोग अपने पूरे प्रभाव में होगा दरसल बुद्ध और शुक्र के सिंग रासि में गोचर से यह राजियोग पूरे सप्ता बलसाली रहने की संभावना होगी और जोतिस सास्त के अनुसार लक्ष्मी नाना नारायन राजियोग धन संपत्ती में सम्रद्धी और सफलता दिल के लिए काफी उत्तम फल देने वाला होगा इस रासि के जात्कों को आर्थिक लाब और अपार खुशियां मिलने की संभावना रहेगी तो दोस्तों आगे बढ़ें इससे पहले आपसे निवीदन है यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आये हैं तो चैनल को सब्सक्राइ कर दें बैल आइकन को प्रेस कर दें और जुड़ जाए हमारे चैनल के साथ दोस्तों यहां सूरिय देव पूरे सब्ताक कर करासि में वराजमान होंगे यानि आपके आठवें भाव में सक्रिय होंगे और यहां से दूसरे भाव पर द्रस्टी डालेंगे तो ऐसे में आठिक छेत्र में बड़े बदलाब देखने को मिलेंगे जो आपके लिए सकारात्मक परणाम देने वाले होंगे। मंगल के साथ साथ गुरू भी आपके छटे भाव में यूति कर रहे हैं। यानि मंगल का और गुरू का एक साथ होना आपके उपर कारे का अतरिक्त बोज़ डालेगा। आज में आपका कद बड़ेगा। घर परिवार के लोग भी आपकी प्रिसंसा करेंगे। बुद्धि के कारक ग्रह बुद्ध देव पांच अगस्त को सुबह 9 बजकर 44 मिनट पर सिंग रासी में वक्री होने जा रहे हैं। बुद्ध ग्रह सूरिये की बेहद निकटतम वाला ग्रह है। बुद्ध ग्रह को मिथोन और कन्या रासी का स्वामी माना जाता है। व्यक्ति के जीवन में ग्यान और बुद्धि मता को बुद्ध ग्रह ही दरसाता है। जब कुंडली में बुद्ध नकारात्मक इस्तिती में होता है तो व्यक्ति को तंत्र का तंत्र तंत्र त्वैचा संबंदित परिशानिया लीवर से संबंदित परिशानिया दे सकता अगर बुद्ध मिठोन और कण्याराशी में मौजूद होता है तो जातक बुद्धिमान होता है अच्छा लाब देने वाला होता है सफलता प्राप्त होती है और अपने पिर्तिस पर्दियों को कड़ी पिर्तिस परधा देने में भी सक्षम होता है धनुराशी के लोगों के लिए बुद्ध दूसरे और ग्यारवे घर के स्वामी है और वक्री गती में आपके नवम भाव यानि भागय भाव में सक्रिय रहेंगे तो केरियर के मूर्चे पर आपको अपने काम के लिए विदेश में अच्छे मोके प्राप्त होंगे जिससे आपकी जीवन में खुसी आएंगी आपको बचत की संभावना के साथ धनलाब भी होने वाला है साती जोरान भागवदे की गुंजाइस भी की जा सकती है आपको अपनी जरूरत को पूरा करने के लिए नए विवसाइक अपसरों के साथ अच्छी किस्मत का साथ मिलेगा जीवन साथी के साथ अनुकूल पल वैतीत करेंगे जो आपको खुस करने वाले साबित होंगे स्वास्थे भी अच्छा होगा लेकिन जोरान आपके खर्चे की अधिकता हो सकती है जो आपकी चिंता का करन बनेगी तो ऐसे में गुरू के लिए ओम गुरुवे नमह मंत्र का जाप करेंगे तो आपकी परिशानिया कम होंगी और अच्छा परणाम प्राप्त होगा इस रासी के लोगों के लिए यह सब्ता काफी भाग दोड करने वाला होगा सुगद पहलू यह होगा कि आपके द्वारा की गए परिश्रम और प्रियास आपको अच्छा परणाम देने वाले होगे जिससे आपको अच्छे लाब की प्राप्ती होगी इस सब्ताह अपने समय और अपनी ओर्जा का प्रबंदन करके चलते हैं तो आपको उम्मीज से कहीं ज़्यादा सफलता प्राप्त होगी उम्मीज से ज़्यादा लाब की प्राप्ती होगी इस सप्ताहा आपको केरियर कारोबार में विशे सफलता मिलने की युग बनेंगे सप्ताहा के पूरवार्द में आप अपने जीवन सहली में बड़ा बदलाव लाने का प्रियास करेंगे इस वरान आप नई योजनाओं पर कारे करने की कोशिस कर सकते हैं और इन योजनाओं पर कारे करने से आपको आगे बढ़ने का मौका मिलेगा जो आपकी किस्मत में चारचांद लगाने का कारे करेंगे यानि आप सफल होंगे इस वरान आपको भूमी भवन और पैतरक संपत्य का लाव प्राप्त होगा इस सप्ता आप त्वरे तलाब के लिए शॉर्टकट लेने से बचें अन्यता गलती होने पर बना बनाया काम भी बिगड़ सकता है जो आपको नुकसान में भेज सकता है राजनीती से जोड़े लोगों के लिए इस सप्ताहा के उत्रार्द का समय अत्यांत सुप साबित होगा आप अपने विरोधियों को मात देते हुए सत्ता के सिखर पर आगे बढ़ते हुए नजर आएंगे इस वरान आपको उच्छ पद की प्राप्ती हो सकती है इस वरान कारुबाल के सिलसले में लंबी या छोटी यात्रा पर निकलना पड़ सकता है यात्रा सुब और लाभ प्रद साबित होगी इस सप्ताह आपकी जोली में ना सिर्फ पैसा बलकि प्यार भी आकर गिरेगा इदे आप किसी के सामने प्रेम का इजहार करने की सोच रहे थे तो इस सप्ताह ऐसा करने की आपकी यह मनों कामना पूरी हो सकती है वहीं पूरु में चले आ रहे प्रेम सम्मदों में उबजी गलत फेमिया दूर होंगी नजदी क्यां बढ़ेंगी परवरिक जिम्मेदारियों को बहुत अच्छी तरह से निभाते हुए नज़र आएंगे यानि सप्ताह सकरात्मक बदलाव कार्य छेत्रों सामाजिक जीवन में आपको दूसरों के साथ खुलकर बाचीत करने में मदद मिलेगी जिसके काराण आपके साहस और आत्म विश्वास में व्रद्धी होगी साथ ही आप हर नड़ने को लेने में खुद को पूरी तरह सक्छम पाएंगे इस सप्तार राहु माराज आपकी चंदर रासी के चोथे भाव में इस्तित होने की वज़े से आपको कमिशन, लाभांस या रोयल्टी के कारे के जरिये बड़ा फायता होगा साथ ही आप में से कैई लोग ऐसी किसी योजना में रुपे लगाने के लिए तियार होंगे जिससे मुनाफ़े की संभावनाएं जादा होंगी अपने मित्रों या संबंधियों को अपना आर्थिक कामकाज, रुपे पैसे से जुड़ी हर बात साजा करने से बचना होगा अन्यता वो आपसे उधारी की मौांग कर सकते हैं आपका आर्थिक बजट बिगड़ सकता है आपकी राशी के जो लोग पहले से ही विदेसी कंप्रियों में कारे रता हैं उन्हें इस सप्ता कोई बड़ी पदोनिती या लाभ मिलने की परबल संभाव न रहेगी कारिस्तल पर आपके वरिष्ट अधिकारी आपके काम की सरहना करेंगे सह कर्मियों का इजोरान पूरा समर्थन आपको मिलेगा आपकी राशी के चातरों को जोरान हर विषय में अनुकूल प्रणाम प्राप्त होंगे विशेष करके मध्य भाग का समय आपकी सिक्षा के छेतर में विशेष भाग्यवान साबित होगा क्योंकि इस समय आपका मन पढ़ाई में अधिक लगेगा जिससे आप अपना प्रदर्शन अच्छा कर अपने सिक्षकों का दिल जीत पाने में भी सफल होगे यह सब्ता आपको सफलता दिलाने वाला होगा आपकी किस्मत को चमकाने वाला होगा गरहों की स्तिति आपके लिए काफी अच्छी साबित होगी तो दोस्तो ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें जै मतादी दोस्तो